हेलो दोस्तों, Shiv Shankar Chef channel में आपका स्वागत है। चलिए आज हम बताते हैं आपका एक ट्रिक जो आपका वजन कम हो सकता है उस soup के बारे में, beetroot soup. चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही आसान रेसिपी, जिसके लिए हमने फ्रेंड हमको क्या-क्या चाहिए आज हम देखेंगे बहुत ही आसान से Shiv Shankar Chef channel के माध्यम से, है ना। तो ये देखिए, हमने सबसे पहले बीट रूट ले लिए हैं। बीट रूट मतलब जिसको कुचुंदर बोलते हैं ना हिंदी भाषा में, वो हमने ले लिए हैं दो पीस का जैसा। और आप अगर घर में चार पाँच दस आदमी खाने वाले हैं तो आप अपना हिसाब से क्वांटिटी ले लें, है ना। तो हम इसको सबसे पहले पानी में वॉश कर लेंगे अच्छा से। जो इसका जो कलर होता है ना, बहुत ज़्यादा रेडनेस होता है। अगर आपका ब्लड का कमी है तो भी आप इस soup को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने एक सस्पेन, सस्पेन ले लिए हैं जिसमें बटर थोड़ा सा यूज किया हूँ और उसमें हमने लहसुन जो होता है गार्लिक, वो हम चार पांच दाना यूज किया हूँ। और इसमें हम यूज किया हूँ थोड़ा सा ब्लैक मस्टर्ड सीड थोड़ा सा, और इसमें हम यूज किया हूँ जिंजर का थ्री पीस स्लाइस, ऑनियन छोटा साइज क्यूब कटा हुआ, थोड़ा सा करी पत्ता, है ना। आप लोग का सामने हम जो जो यूज कर रहे हैं वो आपको लाइव दिखला रहे हैं, जिसमें हम ऐड कर रहे हैं बीट रूट क्यूब कटा हुआ, उसमें और हमको कुछ नहीं, नमक और थोड़ा सा चीनी ऐड कर ले रहे हैं, थोड़ा सा लौंग। लौंग इसलिए हम ऐड करते हैं, अभी कोरोना काल चल रहा है, soup में डाल के पीने से हमारा सेफ्टी है। और थोड़ा सा हम तेज पत्ता ऐड कर लेते हैं, है ना। बहुत ही यूनिक ट्रिक। इसमें अब हम पानी ऐड कर लेते हैं, जैसे कि हम लोग दो आदमी पीने वाले हैं तो हम उस हिसाब से क्वांटिटी ले लिया हूँ। और थोड़ा सा ब्लैक पेपर का मात्रा हम ऐड करते हैं, black pepper powder. Black pepper powder actually आपको वेट कमाने में भी बहुत काम आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए ये soup पीने का। ये soup उबल गया है, अब इसको मैं स्टैंड कर लेता हूँ और तेज़ पत्ता को हटा के हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेता हूँ, मतलब अच्छा तरीका से हम इसको पीस लेते हैं, है ना।
उसका बाद ये हो गया ग्राइंड। रिपीट हम उसी सस्पेन में डालेंगे और उसी जो पानी जो स्टॉक बनाए उसी से धुलाई करके, सॉरी, उसी को मिक्सर ग्राइंड में फिर से डाल के उसी में हम soup में डालेंगे। उसका बाद आप चाहें तो थोड़ा सा क्रीम ऐड कर सकते हैं, फ्रेश क्रीम। और अगर आपको लगता है हमको फ्रेश क्रीम नहीं चाहिए, वेट पूरा ही कमाना है, तो नहीं भी ऐड कर सकते। तो है ना बहुत ही आसान रेसिपी। तो आप लोग वीडियो को स्किप ना करें। और गेस्ट के सामने हम सर्विंग कैसे करें, मतलब सर्व कैसे करते हैं, ये देखिए हमने एक soup बॉल में ले लिया हूँ और सर्विंग कर रहा हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ जो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। और ये soup के ऊपर हमने थोड़ा सा ब्रेड ब्रेड जो होता है उसको फ्राइड करके ऐड किया हूँ और थोड़ा सा क्रीम का गार्निशिंग कर लिया हूँ। तो इसको क्रीम ऑफ़ बीटरूट सूप भी बोल सकते हैं। इसमें एक ही चीज़ नहीं दिया है, वो है बेसिल का लीफ, है ना, तो ये हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए थैंक यू। कल फिर मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ। सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा, बेल आइकन दबाना नहीं।